हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चौराई और आलू की सब्ज़ी। तो इसके लिए मैंने चौराई को अच्छी तरीके से धुल लिया है और अब हम इसे कट करेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है, आप देख सकते हो इसके मोटे डंठल मैंने निकाल दिए थे। तो इसे मैंने बिल्कुल बारीक से कट कर लिया है और यहाँ पर मैंने आलूओं को भी इस तरीके से पतले पतले पीसेस में कट कर दिए हैं, लंबे लंबे पीसेस में। और यहाँ पर मैंने ले लिया है लहसुन और पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ, दो मैंने मिर्च को काट लिया है और एक प्याज को इस तरीके से काट लिया है। और अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए गैस पे मैंने रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें लहसुन को डाल देंगे। तो अब हम डाल देंगे प्याज जो हमने कट करके रखा है। अब हम प्याज को भी डाल देंगे और इसे भी थोड़ी देर हम भून लेंगे। तो प्याज हमारे अच्छी तरीके से भुन चुके हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च बारीक कटी हुई और इसे भी थोड़ी देर हम भून लेंगे। प्याज, लहसुन और हरी मिर्च अच्छी तरीके से भून चुके हैं, आप देख सकते हो। तो अब हम इसमें चौराई डाल देंगे इस तरीके से। चौराई को मैंने अच्छी तरीके से धुल के काट लिया था, ये बिल्कुल साफ़ है। सारी चौराई को हम इस तरीके से कढ़ाई में डाल देंगे और इसे थोड़ा सा हम इस तरीके से चलाएंगे और अब हम इसमें आलूओं को भी डाल देंगे। तो इस तरीके से हम सारे आलूओं को डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए चला लेंगे ताकि सारे हमारे चौराई और आलू अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। तो आप देख सकते हो मैंने इसे चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे ढक के पका लेंगे अच्छी तरीके से, आठ से दस मिनट तक अच्छी तरीके से ढक के इसे हम पका लेंगे। तो अब हम इसमें बीच में खोल के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। इस तरीके से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे वापस से ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे हम ढक के पाँच मिनट और पकाएंगे।
तो इसे मैंने अच्छी तरीके से ढक दिया है। इसे हम पकने देंगे पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से। तो पाँच मिनट हो चुके हैं दोस्तों, सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो अभी हम इसे इसे दो मिनट के लिए ढक के ऐसे ही रहने देंगे, इसे वापस से खोलेंगे। तो आप देख सकते हो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है और ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी भी होती है। तो उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।